दोस्तों, मानसिक स्वास्थ्य एक बहुत ही गंभीर समस्या है जिससे आपको एंजाइटी और आगे जाके depression भी देखने को मिल सकता है। ऐसे में अगर आप भी एंजाइटी महसूस करते हैं तो क्या कर सकते हैं जिससे आप ये प्रॉब्लम अपने आप में ख़त्म कर पाएँ। तो हमारे ऐसे कई सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने हमें ऐसे टॉपिक्स के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कमेंट करें। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपनी एंजाइटी, स्ट्रेस, टेंशन इन सबको कैसे ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स देने वाला हूं जिनसे आप अपने माइंड को काफ़ी ज़्यादा बिजी रख सकते हैं, जिसकी वजह से आप ओवर रिएक्ट नहीं करेंगे, ज़्यादा सोचेंगे नहीं, जिससे आपका जो माइंड है डाइवर्ट नहीं होगा। तो दोस्तों, सबसे पहली जो टिप है वो है आपकी नींद। अच्छी नींद लेने के बाद आपका जो माइंड है वो पूरी तरीके से फ्रेश होता है। जिन लोगों की रात की नींद पूरी नहीं हो पाती है उनको अन्य लोगों की तुलना में ज़्यादा एंजाइटी और ज़्यादा टेंशन देखने को मिलती है, क्योंकि जब भी आप नींद में होते हैं तो आपका जो दिमाग है वो भी शांत होता है और वो भी आराम करता है, जिससे आपको अगले दिन के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो एंजाइटी अगर आप ख़त्म करना चाहते हैं तो कम से कम आप सात से आठ घंटे की नींद ज़रूर लें, जिससे आपका दिमाग काफ़ी शांत रहेगा और अगले दिन के लिए काफ़ी प्रिपेयर रहेगा। तो अगर आप डेली सात से आठ घंटे सो जाते हैं तो आपको ये रोज़ की चिंता से बहुत ज़्यादा छुटकारा मिलेगा। तो अगर आप एंजाइटी से बचना चाहते हैं, ज़्यादा सोचे ना, ज़्यादा डिप्रेस ना रहे, तो आपके लिए नींद बहुत ज़रूरी है। अगले टिप के बारे में बात करें तो ये है कैफीन। दोस्तों, कैफीन एक बहुत ही बेसिक साल्ट है जो कि आपको चाय और कॉफ़ी में देखने को मिल जाता है। अक्सर हम सभी को लगता है कि कॉफ़ी चाय पीने के बाद हमारा जो तनाव है कम हो जाता है, लेकिन यहाँ पे काफ़ी सोर्स हैं जिनसे पता चलता है कि ये काफ़ी ज़्यादा मेंटली और लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी ज़्यादा हानिकारक होता है। क्योंकि एक चाय पीने के बाद जब आप सोचते हैं कि आपका जो मूड है वो रिफ्रेश होता है, लेकिन अगर इसको हम लॉन्ग टर्म के पर्पज से देखें तो आपके बिहेवियर में चिड़चिड़ापन और ज़्यादा बढ़ता है, जिससे आपको शॉर्ट टेम्पर्ड की प्रॉब्लम होती है, यानी कि बहुत ही छोटी-छोटी बातों पे आपको गुस्सा आने लगता है। तो अगर आप ऐसे ट्रिगर नहीं होना चाहते हैं तो जो कैफीन है वो कम कर दीजिए, यानी कि चाय पीने की अगर आपको ज़्यादा आदत है उसको थोड़ा सा कम कर दीजिए या लिमिट में कर दीजिए, जिससे आपको ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। अगली जो टिप मैं बताने वाला हूँ, अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो अस्सी परसेंट प्रॉब्लम तो आपकी ऐसे ही सॉल्व हो जाएगी। जब भी आपको depression होता है, एंजाइटी होती है और जब आप किसी साइकाइट्रिस्ट के पास जाते हैं तो उनका सबसे पहले सवाल यही होता है कि आप अपने पूरे डे के शेड्यूल में कितने समय तक फ़ोन चलाते हो, कितना टाइम आप दूसरों की लाइफ को देखने में लगाते हो। क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो डिप्रेसिंग चीज़ होती है वो यही होती है कि आप अपनी लाइफ को दूसरों की लाइफ से कंपेयर करते हो, जिसकी वजह से आपको ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ सबसे बेकार है दूसरों के मुकाबले। तो ऐसे में जो लोग सोशल मीडिया ज़्यादा यूज़ करते हैं उनको एंजाइटी और depression होने की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है और औरों की तुलना में उनको ये चीज़ अधिक होती है। और साथ ही साथ उनकी लाइफ चाहे कितनी अच्छी हो, लेकिन उनको अपनी लाइफ औरों के मुकाबले बहुत ख़राब देखने को मिलती है। ये एक माइंड गेम होता है जो कि वो समझते हैं और इसी की वजह से वो एंजाइटी में चले जाते हैं। क्योंकि सोशल मीडिया एक ऐसी जगह है जहाँ पे हर एक इंसान अपनी लाइफ का सिर्फ अच्छा पार्ट बताता है, बुरा नहीं। तो ऐसे में आपको बिल्कुल भी डिप्रेस नहीं होना है। और अगर आप सोशल मीडिया के काफ़ी एडिक्ट हैं तो ऐसे में doctor आपको सिर्फ यही सजेस्ट करेंगे कि आप एक से दो महीने के लिए सोशल मीडिया से ब्रेक ले लीजिए, क्योंकि सोशल मीडिया हमारी लाइफ में हैविली बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है, तो यहाँ पे अगर आप depression में हैं या फिर आपको काफ़ी Anxiety रहती है तो सोशल मीडिया से दूरी बना के रखिए। अगली टिप की बात करें तो ये है एक्सरसाइज। दोस्तों हेल्थ सर्वे के अकॉर्डिंग कई सारे सर्विस में ऐसा पता चला है कि जब भी आप depression या Anxiety में रहते हैं तो अपने माइंड को डाइवर्ट करने के लिए एक्सरसाइज एक बहुत अच्छा ऑप्शन होता है, जिससे आपके दो फायदे होते हैं। आपकी जो नेचुरल हेल्थ है वो भी इंक्रीज होती है, साथ साथ आप अपने माइंड को और ज़्यादा एक्सपेंड कर पाते हैं। तो अगर आप बहुत ज़्यादा Anxiety महसूस करते हैं, टेंस रहते हैं, तो यहाँ पे अगर आप डेली एक्सरसाइज करते हैं अपनी बॉडी के लिए तो यहाँ पे आप काफ़ी ज़्यादा अच्छी एक हैबिट बना सकते हैं, जिससे आपकी लाइफस्टाइल चेंज होगी, प्लस आपका मेंटली और फिजिकली दोनों तरीके से आपकी जो हेल्थ है वो रिकवर होगी। तो यहाँ पे आप एक्सरसाइज भी कर सकते हो अपने माइंड को डाइवर्ट करने के लिए, जिससे आपको ये प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा रेयर देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे चार से पाँच ऐसे पॉइंट जिनसे आप अपनी Anxiety और depression के लेवल को काफ़ी कम कर सकते हो। अगर आप इन पॉइंट्स में से दो को भी अच्छे से फॉलो कर लेते हो तो आपकी मेंटल हेल्थ पे काफ़ी असर पड़ेगा, जिससे आपकी मेंटल हेल्थ काफ़ी अच्छी होगी और आपको डेली Anxiety की प्रॉब्लम भी देखने को नहीं मिलेगी। तो आशा करता हूँ आपने इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा होगा। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना और चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करना। Thank you guys for watching this video.